बिग बॉस के घर में किसने किसको Nominate किया है, टास्क हो चुका है कंप्लीट, सात लोग Nominate हो चुके हैं, मैंने बता भी दिए हैं। लेकिन भैया टास्क क्या रहता है, किसने किसको किया, मुनव्वर को किसने किया, विक्की को किसने किया, कौन से लोग करते हैं, चलिए आपको पूरी अपडेट बताते हैं। पूरा टास्क की डिटेल हमारे पास निकल के सामने आ चुकी है। तो यहाँ पर गाइस मैं आपको अपडेट बताऊँ उससे पहले आप सभी जानना चाहते होंगे कि यार सात लोग कौन कौन से Nominate हुए हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इसके साथ गाइस हम आपको, जैसे मैंने आपको बताया, हम इंस्टाग्राम पे लगातार लाइव कर रहे हैं, आप मुझे वहां पर आकर फॉलो कर ले। कमेंट बॉक्स में मैंने आपको लिंक दे दिया है, फॉलो कर लेना है, क्योंकि मैं आपको विनर की सारी डिटेल बताऊंगा कौन विनर बनेगा। तो ये जो 20 दिन रह चुके हैं ना, इसमें मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर गाइस क्या होता है मैं आपको पूरी डिटेल बताऊं तो क्या होता है कि घर में एक्टिविटी एरिया में व्हाइट और ब्लैक एरिया बनाया जाता है। एक तरफ होता है डेंजर जोन, एक तरफ होता है सेफ जोन। अंकिता लोखंडे को आ, पावर दी जाती है क्योंकि भैया वो कैप्टन है, और उसको पावर दी जाती है कि भैया किसको बुलाना है। Contestants के सामने बजर होगा और सेफ जोन में बॉल्स होंगी, बॉल्स गेंद गेंद होंगी। अब अंकिता लोखंडे को क्या करना है कि जिसको पहले बुलाना है, जिसको बुलाना है उसकी फोटो उठानी है, बॉल पे चिपकानी है, और जिसकी फोटो बॉल पे चिपकाई गई है उसको Nominate करने के लिए तीन लोग आएंगे। अगर तीन से कम आते हैं तो वो Nominate नहीं हो पाएगा, तीन से ज्यादा आ जाते हैं या फिर तीन आ जाते हैं उसकी बॉल उठाकर डेंजर जोन में फेंक दी जाएगी और वो Nominate हो जाएगा। समझे आप क्या होगा कि बॉल्स होंगी, बॉल्स पर अंकिता लोखंडे फोटो लगाएगी, जिसको बुलाना है वो Contestant आएगा और उसके बाद गाइस उसकी बॉल पर फोटो लगाई जाएगी। अब वहां से आएंगे जो जो भी Nominate करना चाहता है, आ, तो मैं आपको पूरा टास्क बताता हूँ, आपको समझ आ जाएगा किसने किसको Nominate किया है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर manarachopra को बुलाया जाता है। manarachopra को बुलाया जाता है, मनारा आती है, मनारा की बॉल पे अंकिता लोखंडे फोटो लगाती है, लेकिन अब उसको डेंजर जोन में फेंकना है कि नहीं ये भैया घर वाले निर्धारित करेंगे कि घर वाले आते हैं, जिसमें ईशा, आयशा और विक्की, ये तीन लोग आकर manarachopra को कर देते हैं Nominate कि भैया हम तो इसको Nominate करना चाहते हैं। तो यहाँ पर गाइस बजर दबाना है, इनको बजर दबाकर Nominate कर देना है, ठीक है। ईशा, आयशा और विक्की बजर दबा देते हैं मनारा के लिए, और अंकिता लोखंडे के बाद जो बॉल थी जिस पर फोटो लगा हुआ था वो उठाकर डेंजर जोन में फेंक देती है और यहाँ पर मनारा है वो भाई साहब Nominate हो जाती है। दूसरा नाम आता है यहाँ पर अंकिता लोखंडे बोलती है कि सामने आ जाए अरुण शेट्टी। देखो पावर किसके पास है, पावर है अंकिता लोखंडे के पास। कौन कौन पहले Nominate होगा वो अंकिता लोखंडे डिसाइड करेगी। तो अंकिता लोखंडे खेल खेलती है, पहले अरुण को बुला लेती है और आयशा को बुला लेती है, इन दोनों को पहले वो बुलाती है। तो अरुण को बुलाती है, अरुण के लिए मुनव्वर, विक्की, ईशा, आयशा, चार लोग, मुनव्वर, विक्की, ईशा और आयशा, ये चार लोग बजर कुछ ऐसा दबाते हैं और जिसके चलते अंकिता लोखंडे उसकी बॉल है डेंजर जोन में फेंक देती है, तो वो सीधे सीधे नॉमिनेट हो जाता है। तो दो लोग नॉमिनेट हो चुके हैं, आयशा और अरुण। तीसरा अंकिता लोखंडे ईशा को बुलाती है और ईशा के खिलाफ भी वो जा चुकी है, इसलिए उसको वो बुलाती है। और ईशा को कहीं ना कहीं नॉमिनेट करने के लिए अभिषेक आता है और कोई नहीं आता। मैंने आपको गाइस बताया कि ज्यादा से ज्यादा तीन लोग करने चाहिए, तीन से कम अगर नॉमिनेट करते हैं तो भैया वो नॉमिनेट नहीं होगा। तो यहाँ पर ईशा है वो सेफ हो जाती है और उसका बॉल है वो सेफ जोन में डाल दी जाती है। अंकिता लोखंडे उसकी सेफ जोन में बॉल डाल देती है। अब चौथा बुलाया जाता है समर्थ जुरैल को। समर्थ जुरैल आता है और समर्थ को आयशा, मुनव्वर, अभिषेक ये तीन लोग हैं समर्थ को नॉमिनेट करते हैं और समर्थ है वो नॉमिनेट हो जाता है। देखो आयशा ने किया है, उसने अभिषेक का साथ देते हुए आयशा को, आयशा ने समर्थ को किया है। मुनव्वर भी करता है समर्थ को, क्योंकि समर्थ ने ऐसी चीजें की है उसको लेकर। अभिषेक भी करता है तो समर्थ भी नॉमिनेट हो जाता है। उसके बाद गाइस बुलाया जाता है आयशा को। आयशा आती है, आयशा को ईशा, समर्थ, अरुण, विक्की, मुनव्वर और भाई साहब मनारा, एक दो तीन चार पाँच छह लोग को टोटल नॉमिनेट करते हैं आयशा को और सभी घर से बाहर निकालना चाहते हैं। देखो यहाँ पर मुनव्वर ने भी आयशा को नॉमिनेट किया तो इनकी तगड़ी वाली फाइट हो सकती है और मुनव्वर नहीं चाहता आयशा यहाँ पे रुके, गेम खराब कर रही है, तो जिसके चलते मुनव्वर ने उसको कर दिया। अब मेकर्स नहीं चाहेंगे कि आयशा बाहर हो, अब देखते हैं क्या होता है। तो आयशा को छह लोग नॉमिनेट करते हैं, जिसके चलते नॉमिनेशन लिस्ट में वो आ जाती है और भाई साहब उसकी बॉल है वो डेंजर जोन में फेंक देती है अंकिता लोखंडे। इसके बाद भाई साहब विक्की को बुलाया जाता है। विक्की को कौन कौन नॉमिनेट करता है मैं आपको बताऊं, आयशा, अभिषेक और अरुण, ये तीनों भाई साहब विक्की को नॉमिनेट कर देते हैं। आयशा करती है, <laughs> काफी लोग बोल रहे हैं आयशा के पीछे पीछे विक्की जा रहे हैं, लेकिन आयशा देखो नॉमिनेट कर चुकी है। इससे पहले आयशा को विक्की ने नॉमिनेट किया है, तो आप ना ही बोले ये चीजें। तो यहाँ पर आयशा है विक्की को नॉमिनेट करती है, अभिषेक भी विक्की को नॉमिनेट करता है और अरुण भी विक्की को नॉमिनेट करता है। तो ये तीन लोग कहीं ना कहीं विक्की को नॉमिनेट कर देते हैं और विक्की भी नॉमिनेशन लिस्ट में आ जाते हैं। फिर आते हैं भाई साहब यहाँ पर munawarfaruqui। मुनव्वर को कौन कौन करता है मैं आपको बताऊं, तो मुनव्वर को आयशा खान आकर नॉमिनेट कर देती है। भाई साहब ये बड़ी चीज है, आयशा खान मुनव्वर को नॉमिनेट कर देती है। इनके बीच फाइट चलने वाली है गाइस, इसलिए मैं बोला कि आयशा को अभी शायद निकालेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं नहीं निकालेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं इन दोनों की लड़ाई हो सकती है मुनव्वर और आयशा की, और बिग बॉस को कंटेंट चाहिए। अरुण और समर्थ आकर मुनव्वर को कर देते हैं। अरुण के साथ भी मुनव्वर की फाइट रहती है, समर्थ के साथ भी रहती है, तो ये तीनों जन मुनव्वर को निकाल देते हैं, नॉमिनेट कर देते हैं। अब लास्ट में आते हैं अभिषेक। अभिषेक को कौन कौन करता है? देखो अरुण अभिषेक को करता है, क्योंकि अरुण का कल रात आपने देखा क्लियर था कि वो अभिषेक को चाहता है बाहर करना। विकी, विकी देखो डबल फेस है, क्योंकि पहले वो रो रहा था, फिर अभिषेक के लिए बोलता है कि इसको बाहर भेज देना चाहिए, पहले बोल रहा था आ जाए, फिर बोलता चला जाए, तो डबल फेस है। विकी भी कर देता है नॉमिनेट। ईशा और समर्थ, ईशा और समर्थ का तो पक्का ये दोनों करेंगे। तो टोटल सात लोग नॉमिनेट हो चुके हैं। एक बार फिर से नाम बता दूं, ईशा सेफ रही है, अंकिता लोखंडे कैप्टन थी वो भी सेफ रही है, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, आयशा, अरुण, समर्थ, आयशा, मुनव्वर, विक्की, मुनावर और अभिषेक, ये टोटल यहाँ पर सात लोग नॉमिनेट हुए हैं। मुनव्वर का दो बार नाम बोल दिया, लेकिन सात लोग नॉमिनेट हुए हैं, विक्की भी नॉमिनेट हो चुके हैं। आप क्या बोलेंगे, कौन घर से बेघर होना चाहिए? मेरे हिसाब से अरुण को निकालेंगे, आपके हिसाब से किसे?